हेलो फ्रेंड्स वल्कम तो नियतिस कीचन नियतिस कीचन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज में आप सभी के साथ में शेयर करने जा रही हूँ मार्किट स्टाइल धाना जीरू और धनिया पॉर्डर आप घर में कैसे बना सकते हैं और कैसे आप इसे सालों तक स्टोर कर सकते हैं हमें मार्किट में धाना जीरू और धनिया पॉर्डर मिलतो जाता है लेकिन जैसा डीस्टा में चाहिए होता है वैसा नहीं मिलता थोड़ी टाइम में उसकी जो स्मेल होती है वो निकल जाती है और उसका वो अरोमा हम मिस कर देते हैं लेकिन जब हम घर में बनाते हैं तो बहुत ही ज़दा टेस्टी बनता है काफी टाइम तक अरोमा भी बना रहता है और बहुत ही सस्ते में बन जाता है तो कैसे बनेगा चलिए देख लेते हैं वीडियो शुरू करने की पहले फ्रेंट्स आप सभी से एक निवेदन है कि रिक्वेस्ट कि अगर आप सभी को मेरे वीडियो अच्छे लगते हो तो प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक, कोमेट और शेयर जरूर करिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आये हैं तो प हमएं यह मारकेट में मिलती है, आपको वही लेनी है लेकिन मारकेट में को बाहरे प्लीज और को से जरूरी होती इस color की धनिया जो होती है वो एकदम fresh भी होती है और इसमें कोई color भी नहीं मिला होता है आप बहुत dark green color की धनिया लेंगे तो उसमें color मिला होता है और जो भूरे color की होती है वो बहुत पुरानी हो गई होती है तो उसमें से smell भी खतम हो गई होती है और तेस्ट भी इतना अच लेना है आप 500-500 ग्राम भी ले सकते हैं जितना आपको टेस्ट में चाहिए उतना आप ले सकते हैं साथ में मैंने यह आप लिया है दो टेज पत्ते इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और अरोमा आती है साथ में एक छोटी दाल चेनी का टुकड़ा ये भी टोटली ऑप्शनल है साथ में लिया है 10-15 काली मेच और 8-10 लवांग आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं लेकित इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है एक दम मार्केट जैसा हमाँ धाना जीरो पाउडर रेडी होता है इसलिए मैंने इसमें एड किया हुआ है तो सबसे पहले फ्रेंट्स आपको एक कडाही ले रेरी है गेहरे बर्तन वाली जिसमें आप अपने अप सारे मसालों को भून सके यानि रोस्ट कर सके याद रखना है फ्रेंट्स के आपको थोड़े मोटे जो पेंदी होती है अमारे बर्तन की वो थोड़ी मोटी होनी चाहिए जिससे आपके जो मसाले है वो जले नहीं उसमें आपको अपने धानिया को एड कर देना है और धीरे धीरे इस तरीके से चलाते रहना है कंटेर्यूस ने चलाना है गयस को बिल्कुल छोड़के नहीं चाहना है और आज को एक दम धीमी पर रखनी है जितना अच्छा अपना मसाला रोस्ट करेंगे उतना ही अच्छा उसमें अरोमा आएगा उतना ही बारी को पीसेगा और उतना ही ज्यादा वो चलता भी है उसके से रोस्ट कर ले रहा है तो धीरे धीरे आप अपने धनिया को अच्छे से भूल लेंगे इसमें इस तरीके साब कडाई में उसको फैला दीजिए वो जल्दी भून जाता है और आज को लेकिन आपको एकदम धीमी पर ही रखना है एकदम लोग पर और धीरे धीरे चलाते र तो ये देखिए फ्रेंज आप देख सकते हैं ये हमारी धनिया भूनने के बाद और ये भूनने के पहले आप देख सकते हैं कि कलर में थोड़ा डिफरेंस आ चुका है ये हलकी सी ब्राउन हो गई है और ये ग्रीन कलर की है यानि हमारी धनिया अच्छे से भून चुकी है और हमाई धनिया में से बहुत ही अच्छी सी महेकारी, ये भी एक साइन है, कि आपकी धनिया प्रॉपर ही रोस्ट हो गई है, कम से कम मुझे 10 से 15 मिन के उपर ही लगा इसको भूनने में, सो हमाई धनिया बच्छे से रोस्ट हो चुकी है, अब मैं इस पर प्लेट में निकाल लूँगी, और इसमें जो मेरे बाकी के मसाले हैं, जीरा और जो खड़े मसाले थे, उनको भी इसमें मैं एड़ कर दूँगी, इसे भी मुझे लो फ्लेम पे रही भूनना है, और इसको भ जीरा है, वो भून चुका है, यह देखिए, पाच मुइंट हो चुके है, कितने अच्छे सा माई जीरा जो है, वो भून गया है, अब मैं जो मेरे धनिया थी, उसको भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लोंगी, मिक्स कर लेने के बाद वापस है, इसको हम प्लेट में फैला देंगे, एक से दो मेंन के लिए हलका सा इसको ठंडा होने देंगे, बहुत गरम जो है, इसे हलका से ठंडा हो जाए, फिर हम इसको ग्राइंड करेंगे, बहुत ठंडा नहीं करना है, वरना नरम हो जाएका तो ठीक से ग्राइंड नहीं होगा, थोड़ा सा ठंडा हो फिर हमें इसमें ग्राइड कर लेंगे को छुर्वान हे मूझण हे को खिजा है उसी में त हाही में एक चुरे को आपको प्यांद करती है तो आप मैं इसमें ग्राइन करेंगए अधोज फोड़ करें तो चलकर लेने के बाएपने थाना चिरेंगों को चाल लेसे लोग को जाए वह कुछ गयंते हैं मेदे मेधा से कोछ Sinneris का उल हमें चाल धनारें वहुत हैं चाल भी दो सकते हैं। लेती हूं आपको जैसा पाउडर चाहिए हो आप उसके साफ से उसी चलनी से आप चालिए तो मैं इसमें चान लेती हूं यह देखिए इस तरीके कि जो खड़े खड़े पाटी कास हमारे पास अलग होंगे उसको हम अगें उसी ब्लेंडिंग जार में एड कर देंगे सभी मसा फाइन पाउडर आपको मिल जाएगा अब में धना चीरू पाउडर तो बिल्कल रेडी हो गया है एकदम मार्केट स्टाइल और टेस्ट में भी एकदम वैसा ही अब हम बनाएंगे धनिया पाउडर धनिया पाउडर बनाने के लिए सेम तरीके सा आपको जैसे मैं के लिए आप तो रहा चाल लीजिए और जैसे मैंने बताया कि अगर आपसे एकदम फाइन नहीं हो रहा है तो जटने जार में डालके फिर से पीस लेंगे तो आपके बस फाइन पाउडर रेडी हो जाएगा तो लीजिए फ्रेंड्स रेडी हो गया है आपका धाना जिरू पाउडर और धाना पाउडर घर में मार्केट जैसा लेकिन मार्केट से सज़ता और मार्केट से अच्छा कोई आटिफिशल कलर नहीं नो प्रेजर्वेट्यूज कुछ भी नहीं है ना एकदम परफेक्ट तो आप भी इसे घर में जरूर ट्राय करेगा और जब आप इसको अपने किसी भी वेंजन में एड करेंगे ना इन मसालों को तो उस वेंजन का स्वाध हो जाएगा दो गुना So friends बात कर लेते हैं, इन्हें store कैसे करें जसे काफी दिनों तो खराब ना हो मेरे बहुत साइब friends जो सालों तक महिनों तक भी store करके रखते हैं मैं इतना नहीं रखती, मैं थोड़ा दिन के लिए बनाती हूँ फिर वापस से जब खतम होता है तो मैं अगेन बना लेती हूँ लेकिन इसका अरोमा नहीं खोए और बहुत दिनों तक चले इसके लिए आप इसको एक काज की बरनी में स्टोर कर सकते हैं या तो फिर मार्केट में जिप लोग बैग आते हैं उसके अंदर आप इसको स्टोर कर सकते हैं अच्छे से बंद कर दीजे और उपर रख दीजे अच्छी सुखी जगा पे cool and dry place पे जहां पर पानी भी नहीं लगे और sunlight डिरेक्ली नहीं लगे यह आपको ख्याल रखना है और इसका अरोमा अच्छा बना रहेगा तभी आपका मसाला बहुत अच्छा लगीगा इसलिए एर टाइट में रहना इसका बहुत जरूरी है इसलिए इसका आपको खयाल रखना है बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं आती है तो कैसे लगी मेरी आपको यह वीडियो प्लीज कॉमन सेक्षन में जरूर बताए अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को धेर सार लाइक जरूर करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ में सहा सजा जरूर शेयर करिए और ऐसी और भी नई रेसिपीस देखने के लिए नियतिस किचन को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और बिल्कुल मत भूलेगा बेल आइकॉन पर प्रेस करना जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी आप हमारे वीडियो ऐसी देखते रहेंगे और नियतिस किचन से चुड़े रहें तब तक अपना और अपनी फैमिली का खयार रखिये बाबाई